दोस्तों, क्या आप भी कुछ इस प्रकार से बॉल मैजिक वाला वीडियो बनाना चाहते हैं? इस प्रकार से बॉल मैजिक वाला वीडियो आज मैं capcut एप्लीकेशन से आपको बनाना सिखाऊंगा, वो बहुत आसान तरीका से। तो चलिए मोबाइल के स्क्रीन पर चलते हैं और इस प्रकार से बॉल मैजिक वाला वीडियो बनाना सीखते हैं।
दोस्तों सबसे पहले आपको अपना वीपीएन ऑन कर लेना है और
capcut एप्लीकेशन को खोलना है। तो कुछ इस प्रकार से capcut एप्लीकेशन आपको दिखेगा, जिसको आप गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं। प्लस वाले आइकन पर आपको क्लिक करना है और सबसे पहले वो वीडियो आपको सिलेक्ट कर लेना है जिस वीडियो में आप एक्टिंग किए हुए हैं। तो चलिए वो वीडियो मैं यहाँ पर ले आया। ऐड पर आपको क्लिक करना है तो वो वीडियो आपका ऐड हो जाएगा। यहाँ पर आप देख लीजिए आपको एक्टिंग किस प्रकार से करना है। तो दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पर कोई भी ग्राउंड में जाकर ऐसे आपको बॉल को ऐसे लातों से ऐसे किक करना है, इस प्रकार से एक्टिंग करना है और ऐसे आपको म-, ऐसे आपको देखना है कि पीछे कोई बॉल आ रहा है। इस प्रकार से एक्टिंग करके आपको भागना है इस प्रकार से। तो अब आपको मैं बताऊंगा एडिटिंग इसको आपको किस तरह से करना है। तो दोस्तों आप देख सकते हैं कि यहाँ से मैं बॉल मारने का एक्टिंग कर रहा हूँ, यहाँ से बॉल मारने का एक्टिंग कर रहा हूँ। तो यहाँ से आपको इस वीडियो को सिलेक्ट करना है और सिलेक्ट कर देना है। सिलेक्ट करने के बाद ये जो एक्स्ट्रा पार्ट है इसको आपको सिलेक्ट करके यहाँ से आपको डिलीट कर देना है। डिलीट करने के बाद फिर से आगे हम बढ़ते हैं और यहाँ देखते हैं यहाँ से वीडियो ख़त्म हो रहा है। तो फिर से इस वीडियो को आपको सिलेक्ट करना है और सिलेक्ट कर देना है और दाएं तरफ जो एक्स्ट्रा पार्ट है उसको सिलेक्ट करके आपको डिलीट कर देना है। डिलीट करने के बाद अंत में आपको आप देख सकते हैं कि यहाँ capcut का लोगो आता है, तो उस लोगो पर आपको क्लिक करके capcut वाला लोगो आपको ऐसे डिलीट कर देना है। तो लोगो डिलीट हो गया। अब यहाँ वीडियो में हम देखते हैं कि यहाँ से मैं मारने का एक्टिंग कर रहा हूँ। तो यहाँ आपको एक ग्रीन स्क्रीन वाला बॉल की ज़रूरत होगा, जिस, जिसको आप मेरे Telegram channel से डाउनलोड कर सकते हैं। उसका लिंक मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा। तो आपको ओवरले पर क्लिक करना है, ऐड ओवरले करना है और ग्रीन स्क्रीन वाला जो फुटबॉल है उसको आपको यहाँ पर ऐड कर लेना है। तो कुछ इस प्रकार से आ जाएगा। अब इसका ग्रीन स्क्रीन हटाना पड़ेगा, तो उसके लिए आप ग्रीन स्क्रीन वाले वीडियो पर आपको सिलेक्ट करना होगा और आगे की तरफ स्क्रॉल कीजिए तो यहाँ कट आउट आपको दिखाई देता होगा। कट आउट पर आपको क्लिक करना है, क्रोमा की में जाना है और इसको ऐसे उंगली की सहायता से नीचे कर लेना है और इंटेंसिटी में जाकर इसको आपको पूरे फुल कर देना है। फिर आपको शैडो में जाकर आपको ऐसे कर लेना है। तो इस प्रकार से इसका ग्रीन स्क्रीन हट जाएगा। अब आपको ग्रीन स्क्रीन वाले वीडियो पर क्लिक करना है और इसका, इसको ऐसे उंगली की मदद से आपको छोटा कर लेना है और जहाँ से आप मारने का एक्टिंग करते हैं वहाँ पर आपको पैर पर आपको ऐसे लगा देना है। तो देखिए मैं यहाँ से मारने का एक्टिंग कर रहा हूँ, तो आपको छोटा करके अपने पैर में इसको लगा देना है। जहाँ पर आप बॉल मारने का एक्टिंग कर रहे हैं वहाँ पर आके वीडियो को आपको सिलेक्ट करना है, एक प्लस देना है। एक प्लस देने के बाद थोड़ा आगे बढ़ाकर एक दूसरा प्लस आपको देना है और ऐसे बॉल को बड़ा करके, ऐसे बड़ा करके आपको ऐसे ऊपर की तरफ ऐसे इसको कर देना है। तो दोस्तों आपको कुछ इस प्रकार से इफेक्ट आपको दिखाई देगा। इस प्रकार से बॉल ऊपर चला जाएगा।
अब आपको थोड़ा आगे की तरफ आना है। आगे की तरफ आकर इस वीडियो पर आपको ऊपर वाले वीडियो को आपको सिलेक्ट करना है और यहाँ से आपको सिलेक्ट कर देना है। सिलेक्ट करने के बाद जो आगे वाला वीडियो का पार्ट है उसको फिर से आपको सिलेक्ट करना है और नीचे आगे की तरफ आपको स्क्रॉल करके आपको इसको कॉपी कर लेना है। तो दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ कॉपी का ऑप्शन आ चुका है, कॉपी आपको कर लेना है। कॉपी करने के बाद ये जो फर्स्ट वाला वीडियो है, कॉपी सेकेंड वाला कॉपी से पहले जो फर्स्ट वाला वीडियो है उसको आपको ओवरले कर लेना है। तो ओवरले करने के लिए आपको आगे की तरफ स्क्रॉल करना है और इसको ओवरले कर लेना है। तो ओवरले आप कीजिएगा तो कुछ इस प्रकार से आपको दिखाई देगा। अब नीचे वाला जो ओवरले है उस पर आपको क्लिक करके इसका बैकग्राउंड आपको रिमूव करना होगा। तो बैकग्राउंड रिमूव करने के लिए फिर से आपको कट ऑफ पर जाना है और रिमूव बैकग्राउंड आपको कर देना है। तो कुछ समय लेगा इस यह आपका बैकग्राउंड रिमूव कर देगा। तो दोस्तों यहाँ से बैकग्राउंड रिमूव हो चुका है। अब आपको वो फिर से ग्रीन स्क्रीन वाला बॉल वाला वीडियो आपको लेना पड़ेगा। फिर से आपको एड ओवरले करना है और ग्रीन स्क्रीन वाला जो बॉल है उसको आपको ले लेना है और यहाँ पर ऐड कर देना है। ऐड करने के बाद इसको आपको कुछ इस प्रकार से आपको रोटेट कर लेना है। रोटेट करने के बाद इस ग्रीन स्क्रीन वाले वीडियो पर आपको क्लिक करना है और क्रोमा की के मदद से कट आउट में जाकर इसका क्रोमा की आपको निकाल लेना है। ऐसे इसको नीचे की तरफ कीजिएगा, इंटेंसिटी में जाकर इसको फुल कर देना है, शैडो में जाकर आपको ऐसे फुल कर देना है। इस प्रकार से फुल करने के बाद फिर से आपको ग्रीन स्क्रीन वाला जो फुटबॉल वाला वीडियो है उस पर आपको क्लिक करना है, एक प्लस देना है और इसको ऊपर की तरफ ऐसे ले आना है। ऊपर की तरफ ले आने के बाद थोड़ा आपको वीडियो को आगे की तरफ बढ़ाना है। आगे की तरफ बढ़ाने के बाद इस फुटबॉल वाले वीडियो को लाकर आपको ऐसे कर लेना है। फिर से थोड़ा आगे बढ़ाने के बाद इसको थोड़ा नीचे कर लेना है। फिर से थोड़ा आगे बढ़ाने के बाद इसको थोड़ा ऊपर कर लीजिए इस प्रकार से। फिर से थोड़ा आगे बढ़ाने के बाद फिर से आपको ऐसे नीचे कर लेना है। और आपको सबसे अंत में यहाँ पर आके वीडियो के अंत में आके यहाँ पर वीडियो को बड़ा ऐसे कर लेना है। बड़ा ऐसे करने के बाद आपको फिर से इस प्रकार से कर लेना है और इसको सिलेक्ट करने के बाद आगे की तरफ आपको स्क्रॉल करना है और आपको लेयर पर जाना है और वन पर आपको ऐसे कर देना है। तो दोस्तों आप देख सकते हैं कुछ इस प्रकार से आपको दिखाई देगा। आप देख सकते हैं कि नीचे की तरफ हम देख रहे हैं इस प्रकार से बॉल आ रहा है और यहाँ पर मैं चला गया। तो दोस्तों इस प्रकार से आप बहुत ही आसानी से इस प्रकार का वीडियो आप बना सकते हैं। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। मिलते हैं एक नए ट्यूटोरियल के साथ।